हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज का वीडियो स्पेशली टेंथ और ट्वेल्थ वाले स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो इस बार 2021 में बोर्ड एग्ज़ाम देने वाले हैं। क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ 2021 का सबसे इम्पॉर्टेंट निबंध कोरोना वायरस, जिसके आने के चांसेस 95 परसेंट से भी ज़्यादा हैं, आपको उसे कैसे लिखना है। हेडिंग आप किसी भी ब्लैक पेन या ब्लैक स्केच से डाल सकते हैं, पर उसके नीचे आपको अंडरलाइनिंग करना बिल्कुल भी नहीं भूलना है। हेडिंग के बाद हम आएंगे अपने स्लोगन पर। स्लोगन हमारे निबंध का सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट होता है, जिसे हमें बिल्कुल भी स्किप नहीं करना चाहिए। आप अपने मन से भी स्लोगन बनाकर लिख सकते हैं। यहाँ पर मैंने स्लोगन लिखा है, कोरोना योद्धाओं के हौसलों को आओ मिलकर और बढ़ाते हैं, सहयोग, समर्पण, दृढ़ विश्वास से कोरोना को हराते हैं। स्लोगन लिखते समय आपको ध्यान रखना होगा कि स्लोगन के स्टार्टिंग में और लास्ट में हमें इन्वर्टेड कॉमास ज़रूर लगाने हैं, यानी कि स्लोगन को हमें इन्वर्टेड कॉमास में पैक करना है। और आपको ये भी ध्यान रखना है कि निबंध और स्लोगन के बीच में हमें कुछ लाइनें छोड़नी है। मैंने यहाँ पर छोड़ी है दो लाइनें, आप तीन लाइनें भी छोड़ सकते हैं। स्लोगन हो जाने के बाद हम अपना निबंध स्टार्ट करेंगे प्रस्तावना से। प्रस्तावना की हेडिंग भी आपको ब्लैक पेन से या फिर ब्लैक स्केच से डालनी है और इसको भी अंडरलाइन करना है ताकि ये एरिया हमें हाईलाइटेड नजर आए। प्रस्तावना में हम जिस विषय पर निबंध लिख रहे हैं हमें उसका परिचय देना होता है। जैसे कि हम यहाँ पर निबंध लिख रहे हैं कोरोना वायरस पर, तो हम यहाँ पर कोरोना वायरस का परिचय देंगे। कोरोना या कोविड नाइन्टीन एक वायरस के तौर पर सबसे पहले चाइना के वुहान शहर में सामने आया था। विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ ने इसे महामारी करार दिया है। विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार इस वायरस के खात्मे के लिए लगभग सारे देश ही दवा और वैक्सीन बनाने में लगे हुए हैं। जब तक इस वायरस का कोई ठोस इलाज नहीं मिल जाता है तब तक हमें सावधानी से रहने की आवश्यकता है। प्रस्तावना तो हमारा कंप्लीट हो गया, पर इसमें भी कुछ ध्यान देने वाले इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पर चाइना, वुहान, विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ ये सब ब्लैक पेन से लिखा है, यानी कि ये शब्द मैंने हाईलाइट किया है ताकि देखने वाले को हमारा कॉन्सेप्ट समझ में आ जाए। केवल प्रस्तावना में ही नहीं बल्कि हमें अपने पूरे निबंध में जो हमारे मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं हमें उन्हें ब्लैक पेन से लिखना है। जैसे कि हमारे प्रस्तावना में ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे तो मैंने इन्हें ब्लैक पेन से लिख दिया। आपको भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को ब्लैक पेन से ही लिखना है, यानी कि उन शब्दों को हाईलाइट करना है। उसके बाद प्रस्तावना हो जाने पर हम आएंगे अपने नेक्स्ट हेडिंग पर। नेक्स्ट हेडिंग भी हमें सेम ब्लैक पेन से डालनी है, उसको अंडरलाइनिंग भी करना है। आप जितना अच्छा हेडिंग लिखेंगे आपके निबंध पर उतना ही अच्छा प्रभाव पड़ेगा।
नेक्स्ट लाइन है हमारा कोरोना वायरस या कोविड नाइन्टीन क्या है। अब हम बताने जा रहे हैं कि कोरोना वायरस क्या है। कोरोना वायरस संक्रमण करता है जो आमतौर से हमारे खांसी, जुकाम के लक्षणों की तरह होते हैं। वास्तव में इस संक्रमण के कारण हमें सूखी खांसी, सांस लेने में तकलीफ जैसी समस्या आने लगती है और आगे चलकर यह मृत्यु का कारण भी बनती है। कोरोना के संक्रमण को पहली बार चीन के वुहान शहर में पाया गया था। चीन के वैज्ञानिकों और डब्ल्यू एच ओ के अनुसार यह वायरस चमगादड़ों के द्वारा मानव शरीर में नवंबर 2019 के महीने में पहली बार सामने आया था। डब्ल्यू एच ओ के अनुसार सर्दी जुकाम, सूखी खांसी, सांस लेने में तकलीफ जैसी समस्या कोरोना वायरस के प्रमुख लक्षण हैं। यहाँ पर हमारा पैराग्राफ कंप्लीट हुआ। अब सेम हेडिंग में हम नेक्स्ट पैराग्राफ पे आएंगे, यानी कि एक लाइन छोड़ेंगे, फिर दूसरी लाइन से लिखना स्टार्ट करेंगे। चीन, अमेरिका, फ्रांस, भारत के साथ साथ आज विश्व के लगभग 180 से ज़्यादा देश इस महामारी से पीड़ित हैं। इस वायरस के इलाज के लिए किसी ठोस दवा का आविष्कार अभी नहीं हुआ है। उसके बाद हमारी ये हेडिंग कंप्लीट होती है। अब हम आएंगे नेक्स्ट हेडिंग पर। अब हम बताने जा रहे हैं कोरोना वायरस के प्रमुख लक्षण। एक कोरोना पीड़ित व्यक्ति में तुरंत असर नहीं दिखता है, उसमें इसके लक्षण दिखने में करीब चौदह दिन भी लग जाते हैं। इसलिए यदि आप कहीं संक्रमित क्षेत्र में आए हो या आपको जरा भी संदेह हो तो खुद को सबसे अलग कर लें और जब तक खून की जांच का रिपोर्ट नहीं आ जाता खुद को सुरक्षित रखें। इसके लक्षण कुछ इस प्रकार हैं। अब हम बात करने जा रहे हैं कोरोना वायरस के प्रमुख लक्षणों के बारे में, जिसे हम लिखेंगे ब्लैक पेन से। इसके प्रमुख लक्षण हैं सूखी खांसी आना, बुखार रहना, सर्दी होना, शरीर में अकड़न और दर्द, पूरा दिन थकान महसूस करना, सांस लेने में तकलीफ आदि। फिर हम नए हेडिंग से स्टार्ट करेंगे कोरोना वायरस से बचने के उपाय। अब हम कोरोना के बचने के उपायों के बारे में बताएंगे। कोरोना से बचने का सबसे अच्छा उपाय है कि स्वयं की देखभाल करें। आप जितना ज़्यादा खुद को सुरक्षित करेंगे उतना ही कम कोरोना होने की संभावना रहेगी। यह पाया जाता है कि जिसकी रोग प्रतिरोधक क्षमता अच्छी होती है वो आसानी से कोरोना को हरा सकता है। इसलिए अपने खान पान पर विशेष ध्यान दें। इसके अलावा कुछ और भी बचाव हैं जिनका पालन सबको करना चाहिए। अब हम बात करने जा रहे हैं कोरोना के बचाव के बारे में। इसे भी हमें ब्लैक पेन से लिखना है और हम यहाँ पर एरो बनाएंगे कि हम उसके बचाव को दर्शाने जा रहे हैं। तो इसके बचाव हैं, हमेशा कोई भी बाहरी वस्तु छूने के बाद हाथ अवश्य धोएं या सैनिटाइजर का उपयोग करें। हाथ को साबुन से कम से कम 30 सेकंड तक अवश्य धोएं। लोगों से पाँच से छः फीट की दूरी बनाएं, मास्क का उपयोग करें, ज़रूरी न होने पर घर से बाहर ना निकलें। बाहर से लाए गए सामान को पहले अच्छे से धुल लें, तब घर में रखें। इस दौरान कहीं यात्रा करने से बचें।
बचाव कंप्लीट हो जाने के बाद हम आएंगे निष्कर्ष पर। निष्कर्ष यानी कि हम अपना निबंध कंप्लीट करने जा रहे हैं और इस निबंध का निष्कर्ष क्या है। निष्कर्ष की हम हेडिंग डालेंगे, उसको भी अंडरलाइन करेंगे, फिर उसमें हम लिखेंगे कोविड नाइन्टीन संक्रमण भारत सहित आज पूरी दुनिया के लगभग 180 देश प्रभावित हैं। इससे अब तक लगभग एक करोड़ तीस लाख लोग प्रभावित हो चुके हैं। काफ़ी मात्रा में लोग इससे ठीक भी हो चुके हैं। इस वायरस के कारण अब तक लाखों की संख्या में लोगों की मौत हो चुकी है और दो करोड़ से भी ज़्यादा लोग इससे प्रभावित हो चुके हैं। यहाँ पर हमारा पैराग्राफ कंप्लीट होता है। अब हम स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट पैराग्राफ से, यानी कि एक लाइन छोड़ेंगे या फिर आप दो लाइन भी छोड़ सकते हैं। उसके बाद हम लिखना स्टार्ट करेंगे। दुनिया भर के वैज्ञानिक स्वास्थ्य संगठन के साथ मिलकर इसकी दवा ईजाद करने के प्रयास में लगे हैं। लगभग 100 वर्ष पूर्व 1910 में हैजा यानी कि कॉलेरा महामारी के कारण विश्व में लगभग 8 लाख से अधिक मौत हुई थी। इस जानलेवा बीमारी से घबराने की आवश्यकता नहीं है। विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ और स्वास्थ्य मंत्रालय के नियमों का पालन करके इस बीमारी से बचा जा सकता है। जितना हो सके दूसरे व्यक्तियों के संपर्क में आने से बचें और स्वस्थ रहें। यहाँ पर हमारा निबंध कंप्लीट होता है। अब हम आएंगे अपने निबंध को फाइनल फिनिशिंग देने के लिए, यानी कि निबंध कंप्लीट होने के बाद भी हमें कुछ ऐसा लिखना है कि देखने वाले को हमारा निबंध अट्रैक्टिव लगे। तो फिर हम यहाँ पर लिखेंगे कुछ स्लोगन। मैं, मैंने यहाँ पर तीन स्लोगन लिखे हैं, आप एक भी लिख सकते हैं, दो भी लिख सकते हैं और खुद से बनाकर भी स्लोगन आप लिख सकते हैं। मैंने यहाँ पर स्लोगन लिखे हैं, कोरोना वायरस को हराना है, मास्क और सैनिटाइजर को उपयोग में लाना है। दूसरा स्लोगन है, कोरोना हारेगा जीतेगा इंडिया। और हमारा लास्ट स्लोगन है, घर से बाहर तभी जाएं जब ज़रूरत हद से ज़्यादा बढ़ जाए। दोस्तों, इस वीडियो में मैंने आपको बताया है इस बार 2021 का सबसे इम्पॉर्टेंट निबंध। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।